Welcome to online free study, स्वागत है आपका Online free Study में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो हम देखेंगे मध्य प्रदेश पटवारी का जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो लगभग कितना जाएगा। फ्रेंड्स देखिए, एक चीज़ मैं आप लोगों के लिए बता दूं, मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनाते रहता हूं जो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, लेकिन क्या होता है स्टूडेंट जो है मतलब फालतू की वीडियोस ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। ओके, जैसे कि मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगी। जैसे कि मैंने एक वीडियो का आपको जो वॉलपेपर दिख रहा होगा यहाँ पर थंबनेल, मध्य प्रदेश में कौन क्या है। ओके, ये वीडियो अगर आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट आपको एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखेगा। इसकी पीडीएफ अगर डाउनलोड नहीं करी है, वीडियो नहीं देख पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, मैं ये नहीं कहूँगा कि वीडियो ही देखिएगा, आप जाइए टेलीग्राम ग्रुप पर, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम ग्रुप है और ये भी यहाँ पर भी लिखा हुआ है, तो आप जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और आज मैं जो है नोट्स भी प्रोवाइड करा दूँगा, जो नदियाँ हैं, रिवर्स हैं, एमपी की रिवर्स हैं या आपकी बाहर की इतनी, मध्य प्रदेश से भी बाहर, मतलब पूरी इंडिया की रिवर है, वो भी मैं अगर आप कहेंगे तो नोट्स डाल दूंगा। लेकिन मेरे नोट्स डालने से होगा कुछ नहीं। ओके, होता क्या है स्टूडेंट डाउनलोड नहीं करते, देखते नहीं हैं, ओके, चलने देते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मेरी मेहनत का थोड़ा बहुत फल ज़रूर मिलना चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छी लगती है या फिर आपको जो नोट्स हैं अच्छे लगते हैं, आप चाहते हैं कि उनको पढ़ें, ओके, क्योंकि आपको नोट्स मिल जाएंगे तो आप सोचेंगे कि उनको पढ़ें। अगर आपको ऐसा लगता है कि उसमें समझ में नहीं आ रहा है या आपको और समझना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करेंगे, टेलीग्राम पर नोट्स में डाल दूँगा, कमेंट कीजिएगा अगर आपको पढ़ना है। ओके, उन्हीं नोट्स से और भी अच्छा जो है मैं पढ़ा दूँगा आप लोगों के लिए, ठीक है। ओके, और ये वीडियोस जो है देखिए आपको मैंने ये डाली थी कौन क्या है उसके बारे में ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, विद ट्रिक भी बताई थी मैंने आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी थी पहले। ओके, और इसमें से एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में मिल ही रहा है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। एनालिसिस आप देख रहे होंगे, मैं एनालिसिस कराना अभी तो मैंने बंद कर दिया है, अगर आप चाहेंगे तो एनालिसिस भी कराना स्टार्ट कर दूंगा, लेकिन उसके लिए क्वेश्चन ज़रूर चाहिए मुझे। क्वेश्चन मिलेंगे, आप लोग क्वेश्चन देंगे, टेलीग्राम ग्रुप पर आप आ, जो है आ, मुझे सेंड कर सकते हैं क्वेश्चन, प्लस आप जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मुझे क्वेश्चन जो है बता सकते हैं। अगर आपका आज पेपर था या अगर आने वाला एग्ज़ाम है आपका तो मुझे कमेंट करेंगे, अगर मुझे क्वेश्चन मिलेंगे तो मैं डायरेक्ट टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, चार पांच क्वेश्चन होंगे। अगर दस पंद्रह बीस क्वेश्चन या तीस क्वेश्चन मिलते हैं तो ज़रूर हम वीडियो बनाएंगे। ओके, तो चलिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किस चीज़ की, मध्य प्रदेश पटवारी का जो एग्ज़ाम चल रहा है तो कट ऑफ लगभग लगभग कितना जा सकता है। तो कट ऑफ की बात तो यहाँ पर सिंपल एक चीज़ याद रखेंगे कि एग्ज़ाम पेपर जब भी स्टार्ट होता है, ओके, स्टार्टिंग का जो एग्ज़ाम होता है, ठीक है, स्टार्टिंग का कोई भी एग्ज़ाम हो अगर वो एक महीने चलने वाला है, ओके, ठीक है, कोई सा भी एग्ज़ाम हो जो एक महीने चलने वाला है वो स्टार्टिंग में सिंपल आएगा, ईजी आएगा, ठीक है, और लास्ट में देखेंगे तो वो टफ हो जाएगा, ठीक है। याद रखेंगे हमेशा यही है, क्योंकि क्या होता है स्टार्टिंग में क्या होता है ज़्यादा मतलब टफ एकदम से रख नहीं सकते हैं, और लास्ट में क्या होता है जो क्वेश्चन दे चुके हैं वो उनमें से बस बहुत कम एक दो या तीन परसेंट क्वेश्चन ही वो रिपीट करते हैं। ओके, दो या तीन परसेंट क्वेश्चन ही रिपीट करते हैं, बस उनके टॉपिक रिपीट होते रहते हैं। आप भी देखते होंगे कई बार आप किताब में देखते होंगे तो ईजी टॉपिक हाल आपको तुरंत दिख जाते हैं, लेकिन टफ टॉपिक जो है आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देखते हैं तब आपको देखते हैं, बस वही बात यहाँ पर हो जाती है। ओके, तो अब थोड़ा सा जो है एग्ज़ाम पेपर थोड़ा टफ बना दिया गया है। कैलकुलेटिव अगर बात करें तो मैथ और रीजनिंग कैलकुलेटिव आ रही है। ओके, जीके की बात करें तो जीके और भी टफ होता चला जाएगा। एमपी का एग्ज़ाम, किसी भी एग्ज़ाम को आप ले लीजिएगा, व्यापम जो एग्ज़ाम कराता है उसका जीके कभी सरल नहीं आता है, हमेशा ही टफ ही आता है। ओके, अगर हम बात करें कंप्यूटर की, कंप्यूटर का अगर बात करें, किसकी बात करें, कंप्यूटर की, ठीक है। अब कंप्यूटर का अगर आप देखेंगे तो बहुत डिफरेंट नंबर समझ में आएगा आपको। अगर आप एसएससी के एग्ज़ाम देखें या रेलवे का एग्ज़ाम देखें, बैंक का एग्ज़ाम देखें जिसमें कंप्यूटर आता है, बहुत नॉर्मल कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन अगर आप देखेंगे व्यापम का कंप्यूटर क्वेश्चन, व्यापम कंप्यूटर क्वेश्चन पूछ देखेंगे तो बहुत टफ आएगा। आप 2017 का अगर एग्ज़ाम देखें, उठाकर देखें, ओके, 2017 का एग्ज़ाम पेपर उठा के देखें तो उसमें सी प्लस प्लस की कोडिंग आई हुई है। क्या ये सी प्लस प्लस की कोडिंग आई हुई है कुछ ही पेपरों में। ओके, तो आप सोच सकते हैं क्या लेवल रहता होगा कंप्यूटर का, ठीक है। आपसे पूछा जाता है कि कौन सा क्या हुआ, कौन सा स्लैश, अगर हमें नहीं पता, हमने कभी कंप्यूटर नहीं पढ़ा, मतलब हमने लैंग्वेज नहीं पढ़ी है तो हमें नहीं आता है, है ना, हमें बस बेसिक नॉलेज पता है, तो वो बेसिक से भी ऊपर पूछ लेता है। ओके, ये कंप्यूटर। इंग्लिश की बात करें तो English easy to easy to moderate आ रही है, ज़्यादा टफ नहीं आ रही है। ओके, रीजनिंग से कैलकुलेटिव है और यहाँ पर मैथ भी कैलकुलेटिव है। ओके, तो ये हमने बात कर ली सब्जेक्ट की। अब अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी का कट ऑफ कितना जा सकता है, जो अभी तक की बात करें स्टार्टिंग से लेकर अभी तक, ओके, इसके बाद का नहीं पता कि अब सरल आएगा या टफ आएगा। ओके, तो अभी तक बात करें तो जो जनरल कैटेगरी है उसका जो कट ऑफ आ रहा है वो 150 से लेकर आपका 160 या 165 जा रहा है। ओके, ये कट ऑफ आपका जा रहा है, ठीक हो, साठ या एक सौ पैंसठ। आप बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे यार ये तो ज़्यादा है। जी हाँ, बिल्कुल ज़्यादा कट ऑफ ही जाएगा जनरल कैटेगरी का, और यहाँ पर बहुत अच्छा कंपटीशन है जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी का, ठीक है। अब ओबीसी कैटेगरी का भी काफ़ी अच्छा टफ जो है इसमें अगर देखा जाए तो कंपटीशन है। यहाँ पर जो कट ऑफ जा सकता है वो जा सकता है 145 से लेकर 160, ठीक है। अब इतना डिफरेंस क्यों है भैया, एक सौ इतना डिफरेंस ली है, दस दस नंबर का डिफरेंस रखना इसलिए ज़रूरी पड़ रहा है क्योंकि ये जो है स्टे जो है ज़िले वाइज जो है, मतलब ज़िले में किसी ज़िले में कम होगा, किसी ज़िले में ज़्यादा होगा। ओके, तो ऐसा है।
ठीक है, इसलिए ऐसा रखना पड़ रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें एससी कैटेगरी की, एससी कैटेगरी में भी काफ़ी अच्छा जो है कट ऑफ जा सकता है। यहाँ पर 120 से लेकर 140 के समथिंग जो है कट ऑफ जाएगा। ये भी अगर आप देखें तो आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि यार इतना ज़्यादा कट ऑफ जाएगा, बिल्कुल जाएगा कट ऑफ, जाकर देख लीजिएगा। अगर नहीं विश्वास नहीं है तो आप जाकर जो एनालिसिस करा रहे हैं उनसे जाकर पूछ लीजिए कि कितना कितना बच्चे जो है नंबर बोल रहे हैं। देखिए जो जेन्युइन स्टूडेंट होगा, जो बिल्कुल सही क्वेश्चन करके आ रहा है, वो सौ क्वेश्चन, दो जो दो सौ क्वेश्चन है उसके, ओके, दो दो सौ क्वेश्चन में से कम से कम वो जो है आपको वहाँ पर मतलब दो सौ क्वेश्चन है, ओके, इसमें दो सौ नंबर का एग्जाम पेपर है, सॉरी फॉर that, okay. तो ये दो सौ में से वो कम से कम अगर जेन्युइन स्टूडेंट है तो वो एक सौ चालीस, ओके, एक सौ पचास, एक सौ साठ, किसी किसी के एक सौ पैंसठ भी नंबर आ रहे हैं, ओके। तो किसी किसी के आ रहे हैं, हर किसी के एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ नहीं आ रहे हैं, लेकिन जो सिलेक्शन भी होता है वो किसी किसी का ही होता है, हर किसी का नहीं होता है, हाँ। तो ये मत सोचिएगा किसी किसी के नंबर आ रहे हैं एक सौ साठ नंबर तो भाई किसी किसी के एक सौ पचास आ रहे हैं, तो वो किसी किसी का ही एग्ज़ाम से सेलेक्ट होता है, हर कोई नहीं होता है, है ना। सौ तो हर किसी के जाते हैं, सत्तर अस्सी नब्बे भी हर किसी के आ जाते हैं, ओके, ठीक है। एससी की बात बात करें, एसटी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर जो एसटी कैटेगरी की हो गई, अब यहाँ पर देखिए गर्ल्स और बॉयज़ की बात, जैसे जनरल कैटेगरी है, जनरल कैटेगरी में अगर गर्ल्स की बात करें तो यहाँ पर पाँच नंबर ही कम करेंगे, यहाँ पर भी पाँच से सात नंबर कम कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप पाँच से सात नंबर कम कर सकते हैं जनरल कैटेगरी में या ओबीसी या एसटी कैटेगरी में गर्ल्स का, ठीक है। अब एसटी कैटेगरी की बात करें तो ये जा सकता है आपका एक सौ दस से लेकर ओके एक सौ पच्चीस तक, ठीक है, एक सौ दस से लेकर एक सौ पच्चीस तक, वहीं पर आप जो है पाँच नंबर या फिर हम बोल सकते हैं सौ नंबर जो है गर्ल्स का जा सकता है, ठीक है। तो इतने से कम जो है नहीं जाएगा एससी कैटेगरी का, ओके। बाकी पीडब्ल्यूडी और वो जो स्टूडेंट हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करेंगे, अगर आप वीडियो देख रहे हैं आप लोग कमेंट करेंगे मुझे कि हमें भी बता दीजिए कितना कितना कट ऑफ जा सकता है, लेकिन आपको बताना होगा, कमेंट करना होगा कमेंट बॉक्स में कि भैया आप अगर पीडब्ल्यूडी से हैं या ईडब्ल्यूएस जो भी है, ओके, क्योंकि अब जो है ईडब्ल्यूएस वालों का क्या खेल हो गया है, मैंने पहले ही बताया था, बहुत सारे स्टूडेंट ने क्या है जानबूझकर जो है जनरल कैटेगरी से थे, कुछ ओबीसी कैटेगरी के थे, ओके, उन्होंने लगभग हर ज़िले में से लगभग लगभग सत्तर अस्सी सत्तर अस्सी जो है एमपी के हर ज़िले में सत्तर अस्सी सत्तर अस्सी जो है अभी मतलब जो आपका पटवारी के एग्ज़ाम होने से पहले ईडब्ल्यूएस के बहुत सारे सर्टिफिकेट बना लिए हैं, ओके। तो देख सकते हैं, तो अगर एक ज़िले में सत्तर अस्सी सर्टिफिकेट बन रहे हैं तो सत्तर अस्सी स्टूडेंट ने अप्लाई भी किया होगा, ओके, जो पटवारी के एग्ज़ाम के लिए। और उससे पहले भी ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट बहुत सारे थे, तो इसमें कंपटीशन वैसे ही बढ़ गया, वो जनरल के लेवल का ही पहुंच गया है। तो ये मत सोचिएगा ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट हैं उनके नंबर कम आने पर भी सिलेक्शन हो जाएगा। उसमें कुछ रिजर्वेशन ही होता है, कुछ सीटें होती हैं, ज़्यादा सीटें नहीं होती, कुछ सीटें ही ई डब्ल्यू एस की होती हैं। जैसे कि सौ सीटें हैं, सौ सीटों में से दस या पाँच सीटें ही आपकी ई डब्ल्यू एस की, जो परसेंटेज बेस पर होती है। ओके, तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर दीजिए। Thank you friend watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।